नमस्कार दोस्तों, welcome back. बात करेंगे आज के इस वीडियो में shiba inu coin से जुड़ी कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की और जो प्राइस में मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिला है जिसकी एक्सपेक्टेशन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा थी। अगर हम shiba की बात करें, shiba ने यहाँ पर आउट परफॉर्म किया हुआ है कई सारे ऑल कॉइन्स को, बीटीसी को, जहाँ पर मार्केट डाउन में देखने को मिल रहा है, लेकिन shiba inu का प्राइस अगर हम लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में देखें लगभग यहाँ पर बारह परसेंट के आसपास बढ़ा हुआ है। और इसके बढ़ने का यहाँ पर मेन रीज़न क्या देखने को मिल रहा है, क्या कुछ ऐसा यहाँ पर इकोसिस्टम में हुआ है जिस वजह से shiba का जो प्राइस है वो यहाँ पर ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है और जो रैली है वो यहाँ पर ग्रो करते हुए नजर आ रही है। अगर हम shiba के प्राइस की बात करें, काफ़ी टाइम से यहाँ पर इसका जो प्राइस था वो स्टेबल देखने को मिल रहा था। सेवन का जो लेवल था, सेवन जीरो के लेवल पर ये बना हुआ था और हमने आपसे कहा था अगर यहाँ पर ये सेवन फाइव के लेवल को ब्रेक करता है तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर एट जीरो और एट फाइव का लेवल देखने को मिल सकता है। और ऑलमोस्ट अगर हम I N R में देखें, यहाँ पर ये एट फाइव के लेवल को हिट करके आया हुआ है, थोड़ा डाउन में आकर अभी एट जीरो का जो सपोर्ट है उस एरिया पर अभी ये देखने को मिल रहा है। और अगर हम डॉलर में देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ पर ये एक जीरो को किल कर चुका है। मतलब उन लोगों को यहाँ पर जवाब मिल गया होगा जो ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर प्राइस पर इंपैक्ट नहीं देखने को मिलने वाला है, क्योंकि अभी यहाँ पर शिबेरियम रिलीज नहीं हुआ है, इसकी जो लॉन्चिंग है वो अभी तक नहीं हुई है। अपकमिंग शिबेरियम की लॉन्चिंग को लेकर ही जो हाइप देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं वो भी यहाँ पर एक मेन रीज़न है जिस वजह से प्राइस में बड़ी रैली देखने को मिली है। लेयर टू ब्लॉकचेन जिसका इंतजार अभी भी किया जा रहा है, फिफ्टींथ और सिक्सटींथ अगस्त को जो यहाँ पर ब्लॉकचेन कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज होने वाला है, उसमें हो सकता है कोई बड़ी अपडेट यहाँ पर इनके जो मेन डेवलपर है मतलब शीतोशी कुसामा, उनके द्वारा यहाँ पर दी जाए। साथ ही अगर हम कुछ दिनों में बात करें, यहाँ पर BINANCE ने भी एक बड़ी अपडेट दी है shiba inu coin को लेकर। उन्होंने यहाँ पर shiba inu को ऐड किया हुआ है उनकी कैटेगरी में कोलेटरल एसेट के रूप में इसे यहाँ पर ऐड कर लिया गया है। मतलब जो फ्लेक्सिबल लोन सर्विसेज है वो यहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं इसके थ्रू, और उस कैटेगरी में यहाँ पर shiba inu को भी ऐड किया गया है। मतलब अगर आपके पास shiba inu coin है तो आप यहाँ पर लोन ले सकते हैं अदर एसेट्स में। ये फैसिलिटी यहाँ पर इनके द्वारा प्रोवाइड की गई है। SHIB to borrow other crypto currency, मतलब अदर क्रिप्टो करेंसीज को भी यहाँ पर आप उधार ले सकते हैं अगर आप यहाँ पर एक shiba inu होल्डर है। साथ ही शिबेरियम एसएसआई भी यहाँ पर ऐड हुआ है, सेल्फ सोवरेन आइडेंटिटी। मतलब अगर हम शिबेरियम की बात करें, शिबेरियम की जो टीम है मतलब shiba inu की जो टीम है वो यहाँ पर वर्क करते हुए नजर आई। एसएसआई को यहाँ पर ऐड किया गया है, एक नया इनिशिएटिव यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है इस वीक में, जहाँ पर आइडेंटिटी को लेकर इन्होंने जो अपडेट्स है वो प्रोवाइड किए हैं। BINANCE ने यहाँ पर अपने मार्केट को ग्रो किया हुआ है जापान में, और जापान में मार्केट को ग्रो किया और उसमें कुछ कॉइन्स ऑलमोस्ट 34 टोकन्स को वहाँ पर ऐड किया गया है, जिसको वहाँ के कस्टमर्स ट्रेड कर सकते हैं, बाय सेल कर सकते हैं। और उस कैटेगरी में, उस लिस्ट में यहाँ पर shiba inu coin भी देखने को मिल रहा है। मतलब shiba inu coin को भी उन्होंने वहाँ पर ऐड किया है। इसके अलावा अगर हम देखें अदर मेन टोकन्स में shiba टोकन है, एक्सआरपी है, अडा, बीटीसी, ईटीएच, तो 34 टोकन्स हैं यहाँ पर जो BINANCE के द्वारा जापान में अवेलेबल हुआ है। BINANCE एक काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म था, पहले जापान में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता था, लेकिन वहाँ पर उन्हें बंद कर दिया गया, लेकिन फिर से यहाँ पर जापान में इसकी जो शुरुआत है वो हो चुकी है। साथ ही अगर हम BINANCE की बात करें, BINANCE पे की पार्टनरशिप के थ्रू और ब्यूटी ब्रांड्स जो है वो अब यहाँ पर shiba inu coin को एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पर रियस स्टाइल के साथ जो पार्टनरशिप हुई है Binance पे की, उसके थ्रू यहाँ पर आप देख सकते हैं यूटिलिटी जो है वो shiba inu coin की ग्रो करते हुए नजर आ रही। तो ये कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स थे जिस वजह से यहाँ पर प्राइस में बड़ी रैली देखने को मिली है और प्राइस यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पर shiba inu coin की, इसको लेकर जो डॉज थीम कॉइन है उसमें एक बड़ी उछाल देखने को मिली है। साथ ही डॉज कॉइन को लेकर क्या कुछ हो रहा है तो एलन मस्क ने यहाँ पर क्लियरली ये हिंट दे दी है कि जो एक्स है मतलब ट्विटर है वो अपना यहाँ पर नेटिव टोकन बिल्कुल भी नहीं लाने वाला है। X is not going to launch its own crypto currency. यहाँ पर ये खुद की क्रिप्टो करेंसी नहीं लाएगा। इसका मतलब सीधा सा अगर हम देखें तो ये है कि डॉज को ये लगातार सपोर्ट करते रहेंगे, कोई अदर नेटिव टोकन नहीं है जो इनके द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया जाने वाला है। साथ ही अगर हम लीच की बात करें, लीच टोकन जो shiba के इकोसिस्टम का एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट टोकन है। अगर हम shiba के इकोसिस्टम की बात करें, चाहे shiba inu coin हो, बोन हो या फिर लीच हो, तीनों के प्राइस अभी आपको ग्रीन में देखने को मिलेंगे, पॉजिटिव देखने को मिलेंगे। और लीच की अगर हम बात करें वो भी लगभग यहाँ पर टेन परसेंट तक उछला हुआ है लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में। और उसका भी अगर हम रीज़न देखें, यहाँ पर लीच को अवेलेबल कर दिया गया है, स्टेल्थ एक्स ने यहाँ पर इसे अवेलेबल किया गया है custody free instant crypto currency exchange for limitless swaps. जहां पर अगर हम इसकी बात करें, इन्होंने यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दी है। स्टेल्थ एक्स एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसने यहाँ पर अनाउंसमेंट की है कि Leash is a special token for loyal supporters of SHIB ecosystem, जहां पर आप इस कॉइन को स्वैप भी कर सकते हैं इनके प्लेटफॉर्म का यूज करके। तो लीच टोकन यहाँ पर अवेलेबल हो गया है, इसकी अवेलेबिलिटी यहाँ पर ग्रो करते हुए नजर आ रही है। साथ ही अगर हम shiba के एड्रेसेस की बात करें, एक नया माइलस्टोन यहाँ पर इस वीक में कंप्लीट किया है। जो एड्रेसेस है वो यहाँ पर ग्रो करते हुए नजर आ रहे हैं, रिकॉर्ड ब्रेक यहाँ पर करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही पपी नेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पपी नेट भी जो लगातार रिकॉर्ड्स है वो ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है। ट्रांजेक्शन बेसिस पर अगर हम देखें या फिर होल्डर एड्रेसेस बेसिस पर भी यहाँ पर जो आंकड़े हैं वो यहाँ पर रिकॉर्ड ब्रेक करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अगर हम आईएनआर में प्राइस देखें shiba का तो लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में एट परसेंट यहाँ पर बढ़ा हुआ है, एट जीरो के लेवल पर फिर से ये आ चुका है। मतलब यहाँ पर रिजेक्शन जो है वो देखने को मिला है, ऑलमोस्ट एट फाइव का जो लेवल था वहां से जो रिजेक्शन है वो देखने को मिला है और प्राइस फिर से यहाँ पर एट जीरो के लेवल पर आ चुका है। अगर हम यहाँ पर लास्ट सेवन डेज में देखें प्राइस आप देख सकते हैं लगातार यहाँ पर कांस्टेंट बना हुआ था, लेकिन यहाँ से उछाल जरूर देखने को मिला है। वॉल्यूम की अगर हम बात करें, वॉल्यूम वीकेंड होने के बावजूद अभी भी यहाँ पर 194% बढ़ा हुआ है, क्योंकि लोगों को काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है कि यहाँ पर जो लेवल है ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो वन का वो भी देखने को मिल जाएगा अगर यहाँ पर ये एट फाइव और नाइन के लेवल को ब्रेक करता है। दोस्तों और कोई भी अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़ जाएं, साथ टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.